हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कास्टिंग के बारे में। कास्टिंग जो कि एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है उसके बारे में जानेंगे और उससे रिलेटेड जितने भी टर्म्स हैं उसके बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए भी या तो मेटल का पाइप लगाया जाता है या फिर वुडन, वुड से, लकड़ी से इसे बनाया जाता है कोप और ड्रैग में। और ये यहाँ पर आप देख सकते हैं sprue, S P R U E जो है पोरिन बेसिन के नीचे में है। ये वाला हिस्सा जो है यहाँ से मॉल्टन मेटल अंदर डाला जाता है। तो स्प्रू भी जो है एक, एक फनल नुमा यानी एक चाड़ी नुमा संरचना रहती है इसकी भी, और इसे भी या तो डायरेक्ट मेटल का बनाया जाता है या फिर लकड़ी से इसे बना मोल्ड के ऊपर में बनाया जाता है अलग से। और ये जो गेट है यानी कि दरवाज़ा है, यहाँ से मॉल्टन मेटल एंटर करता है। मॉल्टन मेटल जब हम हीट कर देते हैं अपने मेटल को तो वो लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। उसके बाद उसे पोरिन बेसिन से डाला जाता है। पोरिन बेसिन से डालते हैं तो अंदर की जो कैविटी है वहाँ पर आपका जो मॉल्टन मेटल है भर जाएगा, क्योंकि पहले यहाँ पैटर्न था लेकिन हमने पैटर्न को बाहर निकाल दिया है और हमारा जो खाली जगह है उसमें अब हम मॉल्टन मेटल को फिल कर रहे हैं यानी कि भर रहे हैं, जिसे कि पोरिंग कहा जाता है। भरने के बाद में राइज़र से ऊपर आएगा मॉल्टन मेटल, तो हमें ये इंडिकेशन देगा कि अंदर की जो खाली जगह है, जो कैविटी है, वो भर गई है। तो कैविटी भर जाएगी। राइज़र का दो काम होता है। पहला काम ये इंडिकेट करना कि अंदर की कैविटी जो है, खाली जगह है, वो पूरा भर चुका है मॉल्टन मेटल से। दूसरा क्या होता है, जब मॉल्टन मेटल ठंडा होता है तो वो सिकुड़ते जाता है और सिकुड़ता है तो अंदर फिर से खाली जगह बचती है, जिसमें वापस जो राइज़र में मॉल्टन मेटल है वो इसके अंदर वापस जाता है। ठीक इसी तरह से स्प्रू में जो मेटल है, मॉल्टन मेटल, वो भी अंदर जाता है जब अंदर में श्रिंकेज होता है। अब क्या होता है, हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। जो गर्म मॉल्टन मेटल है वो धीरे धीरे सॉलिडिफाई होता है, लिक्विड फॉर्म का मेटल जो है वो धीरे धीरे सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट होता है। जब थोड़ा देर होने के बाद में, ठंडा होने के बाद में कोप और ड्रैग को अलग करते हैं, सैंड को हम तोड़ करके अलग से निकाल लेते हैं और हमारा जो कास्टिंग प्रोडक्ट है वो हमको मिल जाता है। कास्टिंग प्रोडक्ट में साथ में राइज़र और स्पर का जो पोर्शन है वो उसमें अटैच हो जाता है, क्योंकि वो भी साथ में इसके सॉलिडिफाई हुए हैं। उसे काट करके अलग निकाला जाता है। काट करके अलग निकालने के बाद में प्रोडक्ट की फाइनल फिनिशिंग कर दी जाती है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा casting process. उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आई होगी और आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। अगर ये वीडियो आपको एक परसेंट भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कास्टिंग जो है वो ऐसा मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है जिसका इस्तेमाल बहुत सारे पार्ट्स को बनाने में किया जाता है, लेकिन कास्टिंग का एक डिसएडवांटेज ये होता है कि उससे मिला जो प्रोडक्ट है वो फाइनल फिनिश्ड नहीं होता, उसकी फिनिशिंग अच्छी नहीं होती है, उसको फिर से फिनिश किया जाता है। तो दोस्तों फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।